दर्जी और हाथी।
एक समय की बात है, एक गांव के मंदिर में एक हाथी रहता था। वह प्रतिदिन संध्या के समय नदी में स्नान करने जाया करता था। नदी में पानी से थोड़ी देर खेलता और फिर स्नान करके मंदिर वापस आ जाता था। लौटते समय वह एक दर्जी की दुकान पर रोज रुकता था। दर्जी उसे प्यार से केले खिलाया करता था। उसकी नियमित दिनचर्या बन गई थी। एक दिन दर्जी किसी काम से शहर गया हुआ था। दुकान पर दर्जी का बेटा बैठा था। हाथी आया और उसे केले के लिए अपनी सूंड उसकी ओर बढ़ाई। बेटे की शरारत सूझी। उसने हाथी की सूंड में सुई चुभा दी। हाथी दर्द से तिलमिलाकर चुपचाप वहां से चली गई। अगले दिन हाथी फिर नदी पर नहाने गया। लौटते समय दर्जी की दुकान पर रुका और केले के लिए सूंड बढ़ाया। इस बार भी लड़के ने उसे सुई चुभा दी। हाथी गुस्सावश या क्रोधवश अपने सूंड से भरा हुआ कीचड़ का फुहारा दर्जी के बेटे पर डाल दिया। उसी समय दर्जी वापस आ गया। सच्चाई जानकर दर्जी ने अपने बेटे को बहुत डांटा। यह हाथी हमारा मित्र है, इससे क्षमा मांगो। अगर फिर दर्जी ने और फिर दर्जी ने हाथी को प्यार से अपने हाथों से केले खिलाए। हाथी वहां से चुपचाप चली गई। शिक्षा, दया अपने आप में ही एक गुण है।